Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICC MEN'S T20 WORLD CUP EAP SUB REGIONAL QUALIFIER B, बहुत लंबा नाम हो गया, इसकी बात करेंगे। मैच होगा जापान और फिलीपींस के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर करते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। पिच रिपोर्ट देखते हैं और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देखते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को Subscribe करना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरा कवर करेंगे। इसके अलावा भी यहाँ पर आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस वगैरह मिलेंगे, जैसे कि छत्तीसगढ़ वुमेन्स टी ट्वेंटी के वीडियो मिलेंगे, इसके साथ साथ यहाँ पर मलेशिया टी टेन के वीडियो मिलेंगे, इसके साथ यहाँ पर और भी कई सारे टूर्नामेंट के वीडियो वगैरह मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर लो। साथ ही में आप लोग ने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियो की अपडेट, लाइनअप के अपडेट, बैटिंग ऑर्डर्स मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर जो प्लेयर आखिर में ऐड होते हैं उनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स मिलेंगे। और सबसे लास्ट में आपको हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो आपको फ्री में प्रोवाइड की जाती है। तो telegram channel से अभी तक आप लोग नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिला हुआ है, उसी लिंक से ही आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। बात करते हैं इस मैच की। तो ये मैच सुबह में छः बजकर तीस मिनट पर Yeonhui cricket ground Incheon South Korea में खेला जाएगा। अभी देखो यहाँ पर ना आगे बात करें इसके पहले मैं आपको ग्राउंड के कुछ फोटोज़ वगैरह दिखाता हूँ ताकि हम अच्छे से अंडरस्टैंडिंग कर सकें। वैसे देखो साउथ कोरिया के नाम पे अगर हम लोग देखें तो वहाँ पर Cricket के लिए कुछ ज़्यादा हमको दिखेगा नहीं उसके आंकड़े, लेकिन यहाँ पर ओवरऑल इन्होंने ग्राउंड काफ़ी अच्छा तैयार किया हुआ है। अब देख सकते हैं ऊपर का व्यू है ये, ये यहाँ पर पिच का व्यू है। इसके अलावा यहाँ पर ये ग्राउंड का व्यू है, आप देख सकते हैं यहाँ पर बाउंड्रीज वगैरह के ऊपर काफ़ी अच्छा ग्रास है और ये यहाँ पर पिच का है। यहाँ पर यहाँ से टोटल चार पिचेस हैं इनके ग्राउंड के ऊपर। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल इन्होंने पिच काफ़ी अच्छे से तैयार किया हुआ है और ओवरऑल देखो पेसर्स के लिए भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर एडवांटेज रहने वाला है। तो I think यहाँ पर शॉर्ट बाउंड्रीज आएगी, अच्छा कि स्पिनर्स के लिए भी पिच सही है। रन्स की बात की जाए तो अराउंड 120 के आसपास बनना चाहिए। यहाँ पर क्या है, अगर जापान पहले बैटिंग करवाएगी तो डेफिनेटली एक बड़ा स्कोर कर सकती है। अभी आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अभी दो दिन पहले इन दोनों की टीम के बीच में मैच हुई थी, जहां पर कुछ चौदह चौदह ओवर्स की मैच हुई थी। जापान करती है यहाँ पर 106, 108 ऐसा कुछ रन करती है और फिलीपाइंस यहाँ पर 67 रन के अंदर निपट जाती है। वो यहाँ पर स्कोर के स्कोर कार्ड के साथ बैटिंग ऑर्डर के साथ मैंने यहाँ पर ऐड किया हुआ है। तो ये, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाला है। बैटिंग के चेजिंग के आंकड़े अभी अराउंड कुछ ठीक ठाक ही रहेंगे। आप शायद यहाँ पर जापान टॉस जीत के पहले बैटिंग करना पसंद कर सकती है, क्योंकि इन्होंने दो दिन पहले यहाँ पर पहले बैटिंग करते हुए जीता है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर जापान की, जो कि इनके सामने जीता है। ओपनिंग में यहाँ पर लालचंद लेक और कैंडल कड़ोवा की फ्लेमिंग यहाँ पर ओपनिंग करवाते हुए दिखेंगे। देखो ये जो भाई साहब है ना, भाई गजब का मारता है, बहुत तगड़ा मारता है। इन्होंने कई बार यहाँ पर अच्छी अच्छी टीमों के सामने इन्होंने बड़े स्कोर किए हुए हैं। तो कहीं ना कहीं फ्लेमिंग मेरे लिए यहाँ पर एज ए प्लेयर के साथ कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। कभी कभार यहाँ पर ओस भी करवाता है, हालांकि पिछले कुछ टूर्नामेंट के दौरान इन्होंने ओस नहीं करवाया, लेकिन ये जब मेरी नज़र में आए थे पहली बार तो वहाँ पर इन्होंने ओस करवाया था। लालचंद लेक को आप लोग ले सकते हैं, लास्ट मैच के दौरान एक ही रन किया था इन्होंने इसी टीम के सामने। देखो यहाँ पर जो स्कोर कार्ड है ना, ये इसी टीम के सामने, फिलीपींस के सामने ही है। इसके अलावा से बात करते हैं डिक्लेन सुजुकी आए थे तीसरे नंबर पर, दो रन किए थे, एक ओस की गेंदबाजी करवाते हुए विकेट लेस रहे थे, बाकी बैटिंग और बॉलिंग दोनों करवाएंगे। यहाँ पर देखो इनका टॉप ऑर्डर ना पूरा हमें कवर करना है। इसके साथ यहाँ पर सबोर सबोरिस रविचंद्रन एज ए प्लेयर के साथ कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगे। देखो ये भाई साहब गजब के फॉर्म में है। लास्ट मैच के दौरान बारह रन के साथ एक विकेट निकाली और इसके पहले आंकड़े देखोगे तो चौंसठ के साथ एक विकेट, एक सौ पैंतालीस, भाई गजब है, एक सौ तैंतालीस रन, सत्ताईस के साथ तीन, नवासी यहाँ पर नब्बे रन के साथ चार विकेट। तो ये बंदा भी कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस डिफॉल्ट रहेगा, सबकी सबके कप्तान वाइस कैप्टन रहेंगे सबोरिस रविचंद्रन। इसके साथ बार कोजी हार्डग्रेव अबे तीस रन करते हैं पांचवें नंबर पर खेलते हुए, और इसके पहले यहाँ पर उनचास और अस्सी जैसी दो अच्छी पारियां हैं। इसके साथ यहाँ पर एलेक्स पेटमोर छठे नंबर पर आए थे, हालांकि ये खेलते हैं टॉप ऑर्डर में, ध्यान रखिएगा। अगर शायद हो सकता है अगली मैच के दौरान यहाँ पर सुजुकी की जगह पर ये वन डाउन आ सकते हैं, या तो फिर लालचंद लेक की जगह पर ये ओपनिंग आ सकते हैं। टॉप ऑर्डर में खेलते हैं, चाहो तो भरोसा कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर वटारू मयूची एज अ प्लेयर ऐसे थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूज करके हुआ कि तो इसलिए इन्होंने ओवर्स नहीं करवाया। बाकी एक सौ उनचालीस मैच के दौरान करीब उनतीस के वजह से तीन हज़ार से ज़्यादा रन है। अभी देखो इन दोनों में से कोई भी यहाँ पर टॉप ऑर्डर में आ सकता है। इन इन पास्ट इन दोनों ने कुछ क्लब मैचेस में या फिर कुछ जापान की तरफ से ही खेलते हुए ओपनिंग करवाया हुआ है। तो अगर इन दोनों में से कोई ओपनिंग आता है तो हमारे लिए कोई भी कन्फ्यूजन नहीं है, क्योंकि ये खेलते हैं। इसके साथ पर बेंजामिन इटो जो कि लास्ट में के दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट निकालते हैं। पिछली पाँच छः मैच की बात की जाए तो इनका परफॉर्मेंस ओवरऑल ठीक ठाक है, बैटिंग ऑर्डर में इनका ऊपर नीचे होता रहता है। इसके साथ यहाँ पर मकोटो तनियामा, तनियामा की बात की जाए, तनियामा भी यहाँ पर रिसेंटली अच्छे फॉर्म में as a player very important pick रहेंगी। इसके साथ यहाँ पर रियो सकुरानो थॉमस एक ओवर्स की गेंदबाजी करते हैं, इस टीम के सामने विकेट लेस रहते हैं। इसके अलावा से चार्ली हिंज तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट निकालते हैं और रिसेंटली इनका फॉर्म यहाँ पर काफ़ी तगड़ा रहेगा। हालांकि यहाँ पर हमने एक एक प्लेयर को मिस किया, मैं आपको आगे बताता हूँ। हिंज और डिक्लन सुजुकी ये दोनों स्टार्टिंग ओवर्स में दिखे थे, यहाँ पर कुछ बदलाव हो सकते हैं। इसके अलावा बेंच में से कोई खेलेगा तो उनके रिकॉर्ड स्टैट्स आपको telegram channel पर दिए जाएंगे, तो टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, उस लिंक से ज्वाइन करना है। यहाँ पर दिखेंगे इब्राहिम तकाहाशी जो कि एक, एक बड़ा नाम है, लास्ट मैच खेला नहीं था इस टीम के सामने, शायद अभी खेलिए, आज ये मैच खेलता हुआ नजर आ सकता है, खेले तो इनको कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, फिलीपाइंस की बात करते हैं जो कि एक मैच हार करा रही। ओपनिंग में यहाँ पर कुल कुलविंदरजीत सिंह और हेनरी टाइलर ने ओपनिंग करवाया था। टाइलर भी जीरो पे आउट होते हैं और कुलविंदर सिंह पाँच रन पे आउट होते हैं। मैंने आपको बताया ना कोई सिक्सटी सेवन या एट रन के अंदर ऑल आउट हो जाती है टीम। हालांकि कुल कुलविंदर सिंह यहाँ पर प्लेयर अच्छे हैं, रिसेंटली इन्होंने कुछ 30-40 रन की पारियाँ खेली हुई है, चाहो तो ले सकते हैं, कभी कभार ओवर्स भी करवाते हैं। इसके साथ हेनरी टायर भी यहाँ पर कभी कभार ओवर्स करवाते हैं, लेकिन ये थोड़े से रिस्क रहेंगे और इन इन कम यहाँ पर अगर कंपेयर की जाए यहाँ पर कुलविंदरजीत सिंह के साथ। इसके साथ यहाँ पर जिन मगुली कटपंग पोड़ो की पोडोस की आठ रन करते हैं और रिसेंटली फॉर्म की बात की जाए तो आठ, तैंतीस, पच्चीस और बारह रन। डेनियल स्पिन जो कि टीम के कप्तान है और वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे इस टीम से, जो यही एक प्लेयर है जिनसे हमें कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस की उम्मीद रहेगी, या तो बैटिंग से या बॉलिंग से, तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके साथ यहाँ पर बात करते हैं निवेक टनेर, लास्ट मैच के दौरान जापान के सामने एक ही ओवर्स के अंदर दो विकेट निकाली इन्होंने। रियान बुरीगा बुरीनागा ने नौ रन किए, एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी टनेर ने, तो शायद अगली मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा सकते हैं। अमनप्रीत सिरा ने लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी और रिसेंटली अच्छे फॉर्म में भी है, चाहो तो ले सकते हैं। लेग ब्रेक गुंगली गेंदबाजी। इसके साथ ही Huzefa Akram very important pick, इन्होंने लास्ट मैच के दौरान दो विकेट निकाली तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए और ये रेगुलर तीन चार ओवर्स की गेंदबाजी करेंगे। तो Huzefa Mohammad Akram very important pick. तो इस टीम से यहाँ पर डेनियल स्मिथ और हुजेफा ये दोनों वेरी इंपॉर्टेंट पिक है और टॉप ऑर्डर में से आप लोग यहाँ पर कुलविंदर कुलविंदरजीत सिंह के ऊपर भरोसा कर सकते हैं। जानाथन टुफिन ने भी लास्ट मैच के दौरान एक विकेट निकाला। इसके साथ यहाँ पर एंड्रयू डोनोवन ओके ओके रहेंगे। बाकी केपलर लुकीज की बात की जाए तो लास्ट मैच के दौरान दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी, जहाँ पर विकेट ले रहे थे। बाकी रिसेंटली फॉर्म की बात की जाए तो पिछली पाँच मैच के दौरान इन्होंने दो बार दो दो विकेट निकाली है। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज। स्टार्टिंग में यहाँ पर तुफिन और मोहम्मद स्टार्ट किए थे। इसके अलावा बेंच में से कोई खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स मिलेंगे आपको telegram channel पर। यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर लियाम जैकब मायोटे जो कि एक कंसिस्टेंट गेंदबाज रहे हैं, यहाँ पर पिछले कुछ मैचेस के दौरान इन्होंने विकेट निकाले, तो शायद इनको मौका मिल सकता है। अभी के लिए देखते हैं हमारी डेमो फैंटेसी टीम क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से दो प्लेयर लिए हैं वैसे मैंने यहाँ पर पटमोर और मयूची देख लेते हैं। देखो ये लाइनअप के बाद कुछ चेंजेस हो सकते हैं, बाद में देखेंगे। बाकी अभी के लिए दोनों को ले रहे हैं क्योंकि इनसे बैटिंग से और इन्होंने लास्ट मैच के दौरान ओवर्स करवाई थी तो इनके लिए इनको लिया है। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर कड़ोवा की फ्लेमिंग और के सिंह संघा हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी आप लोग यहाँ चाहो तो पड़ोस की को ले सकते हैं। इसके अलावा से बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की, तो यहाँ पर Ravichandran, D Christopher Smith, H Mohammad Akram और डी सुजुकी हमारी टीम के अंदर आएंगे। अगर यहाँ पर इब्राहिम तको तकासी खेलते हैं तो ये वेरी इंपॉर्टेंट पिक, इनको ड्रॉप नहीं कर सकते, इनको हम लोग लेके जाएंगे। इसके अलावा से बॉलिंग सेक्शन से यहाँ पर सकुरानो, थॉमस, तनियामा और हिंजी हमारी टीम के अंदर आएंगे। बाकी यहाँ पर आप लोग जैकब मेट को ले सकते हैं। आप लोग इसके अलावा इसे पीयूष कुंभार अगर खेलते हैं तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहेंगे आपके लिए। टीम की बात करें तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी कि कप्तान हमारे रहेंगे यहाँ पर रविचंद्रन, जो कि मैंने आपको वीडियो में ही बता दिया। अभी देखो आप लोग अगर सेफ जाना चाहते हैं ना, आपके लिए वाइस कैप्टनशिप की चॉइस यहाँ पर डेनियल क्रिस्टोफर स्मिथ रहेंगे, जो कि करीब चौंसठ परसेंट लोगों के वाइस कैप्टन है, तो आप लोग इनको कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर वाइस कैप्टन कर रहा हूँ कि इनको, तो यहाँ पर कड़वा की फ्लेमिंग को, और मैंने इनको जब भी वाइस कैप्टन कप्तान किया हुआ है तब तक इन्होंने धोखा नहीं दिया हुआ है।
बाकी ये सब इनलॉजिकली बात है, आप लोग चाहो तो यहाँ से इनको ले सकते हैं, लेकिन मेरा भरोसा है इनके ऊपर, तो मैंने मैंने इनको किया हुआ है। आप लोग अगर सेफ जाना चाहते हो तो डैनियल क्रिस्टोफर स्मिथ को कर सकते हैं। अगर यहाँ पर इब्राहिम तकासी खेलते हैं तो वो मेरी टीम के वाइस कैप्टन रहेंगे। बाकी टीम यही रहेगी। इसमें अगर लाइनअप के बाद अगर कुछ चेंजेस रहता है तो उसकी आखिरी अपडेट के साथ आखिरी हमारी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की टीम में आपको telegram channel पर दूंगा, ताकि आपको आसानी रहेगी चेंजेस करने की। तो telegram channel से नहीं जुड़े अभी तक तो जुड़ जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कॉमेंट करना, साथ में यहाँ पर यूट्यूब चैनल को Subscribe करना ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको मिले और इस यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाए। बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आपका काम रहेगा कि वीडियो को देख रहे हो तो पूरा देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।